हालो फ्रेंड्स मैं हेके पाठक रजय कुमार पाठक है जो किश्णल हम मैं आपका सवगत करता हूँ आज मैं आपको बताना चाहता हूँ कि के विएस की हल्प लाइन कब से कार करेगी क्या है कब से कार करेगी और कौन-कौन से जो इंपोर्डेंट कोश्चन्स हैं जो आपकी प्रस्तोत है सबसे पहले हम गोगल साइट ओपन करेंगे वेब साइट पर दो नाइन एडमिशन के यह के कि इसमें के विएस ओन नाइन एडमिशन क्लिक किया तो कईवी यह कोकर आ गया किवी सिपॉर्ट को क्लिक करेंगे । quizzes का आ गया है यह he जी को लिए है था यहां हम हेड्टिक हुए हल्फ लाइन दिया था इसको हम क्लिक करेंगे यहां क्लिक करकर पता करेंगे यह पुन से स्टेट में जैसे देली इस्टेट में स्कोल का नाम अगर हम चूज़ करते हैं स्कोल का नाम Delicate number 1 div 1 है यह फोल नंबर और यह डेटे जाएंगे यह help desk का नंबर है यह help desk से हम पता कर सकते है gentleman अगर इम ओैया देलिक def 111 इस तरह हम help line deadline number यह दिया है mobile number यह principal का दिया है इससे हम contact करके हम अपने questions को जो हमारे question है उसका समादार कर सकते हैं यह help line एक मार्स 2022 के सुभी 10 होजे से उपलब रहेगी और help line desk में यह journal questions है How do I know this website to fill the application तो जो instruction page है उस पर जाना है और उसमें सब explain किया हुआ है हम website में application form किस तरह fill up करेंगे यह पूछ रहे हैं question में तो हम यह बताएंगे कि website में जाएंगे उसमें सब लिखा हुआ है Which class is this online registration? Website applicable है कौन से class के registration के लिए वे website है तो class 1 के admission के लिए है और उसका procedure What is the prescribed process of admission in Kenji विज्याल है? It is a new to proceed on online admission Online admissions के लिए जाना Class 1 के लिए जाना KBS admission guidelines for admission in Kenji विज्याले के लिए वो apply कर सकते हैं Where I get this admission guideline? जो admission guideline है वो काम मिलेगी? The guidelines of the admission to Kenji विज्याले They are available on the official website KBSंगतन.neken पर मिलेगी Of which class in this online registration website applicable for? This online registration website is applicable for only standard one Our government employees are eligible for applying the admission to the awards in Kenji If they are like no Self-employed person है जो सेम काम करते हैं Persons in private job, floating population, city की वो सब apply कर सकते हैं admission के लिए However, the admission will be granted in order of the priority Priority के basis पर admission मिलेगा First category को पहले Second को, Third को, Fourth को RT को टा अलग, SC, ST कोटा, OBC जो भी ये कोटा वो आलग ये वीडियो में आपको प्रस्वित कर रहा हूँ आपकी जानकरी के लिए मेरे वीडियो को लाइक करेगा तथा मेरे चैनल को सब्सक्राइब करेगा Thank you very much